Thank you for watching Success Edutech. Don't forget to like, share and subscribe. I will request you to subscribe the channel, kindly subscribe. So today we are going to discuss about the Constitution of India Part 1 presented by Ganesh Zalte. जो अमेंडमेंट है एज ऑन मतलब फर्स्ट अप्रैल 2019 तक का अपडेटेड है। एब्रीवेशंस दिए गए हैं कुछ, आप एक बार इसको चेक कर लीजिए, ये जो स्क्रीनशॉट है आप ले सकते हो। तो ए आर टी है तो articles, A R T S articles, C L for clause, C L S for clauses, C O for constitutional order, I N S for inserted, P for pages, P P for pages, P for page, P P for pages. P T अगर लिखा है तो पार्ट मतलब उसका होगा, आर ई पी लिखा है तो रिपील में उसका मीनिंग होगा, यस लिखा होगा तो सेक्शन है मतलब वो, एस एस अगर उसके सामने या ब्रैकेट में लिखा है तो सेक्शन का मीनिंग है वो, अगर एस सी एच लिखा है ब्रैकेट में तो शेड्यूल उसका मीनिंग आएगा, एस यू बी एस लिखा है तो सब्सटीट्यूटेड उसका मीनिंग आएगा, और डब्ल्यू ई एफ अगर लिखा है तो with effect from, with effect from मतलब ये तो डेट ही आएगी फिर, ठीक है। So the CONSTITUITION OF INDIA आज हम जो देखने जा रहे हैं तो PART 1 के बारे में हम डिस्कस करेंगे। कितने पार्ट्स है टोटल CONSTITUITION OF INDIA में? 22 पार्ट्स, और आर्टिकल्स कितने हैं टोटल? 395, 395 आर्टिकल्स है, 395, ठीक है। तो ARTICLE 1 से लेके 4 तक ये आता है PART 1 में। तो PART 1 के बारे में आज हम डिस्कस करने वाले हैं। चार आर्टिकल्स उसमें आए गए, ARTICLE 1 से लेके ARTICLE 4 तक कहाँ में आए गए? ये PART 1 में आए गए। सो वो जस्ट एक ओवरव्यू हम करने वाले हैं, और इसके ब्रीफ में या फिर कुछ अमेंडमेंट्स है तो अमेंडमेंट्स के भी कुछ वीडियोस आएँगे आगे, तो वो डिटेल में हम एक्सप्लेन करेंगे। कुछ आर्टिकल्स है जो रेफरल आर्टिकल्स होते हैं तो उसके बारे में भी हम डिटेल में डिस्कशन करेंगे। दिस इज जस्ट ओवरव्यू, आपको एक फर्स्ट व्यू में पता चलना चाहिए कि PART 1 में क्या-क्या आता है, ये वही है। तो यूनियन टेरिटरी PART 1 किसके बारे में है? द यूनियन एंड इट्स टेरिटरी, मतलब जो देश है हमारा उसके बारे में है, और जो राज्य है व्हाट इज इंक्लूडेड उसके बारे में है, एक यूनियन और इसकी टेरिटरी क्या होगी ये उसके बारे में है। तो ARTICLE, uh, 1 name and territory of the union, तो नाम क्या होगा, या जो यूनियन है इसका नाम क्या होगा और इसकी टेरिटरी मतलब इसका, अ, हम बोल सकते हैं जो नक्शा हम देखते हैं या फिर इसकी बाउंड्रीज क्या होगी, ये इसके बारे में। सेकंड है एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट। समझ लो कल जाके कुछ टेरिटरी हम अपने इनमें एडमिट करना चाहते हैं, जैसे कोई डिस्प्यूटेड होता है, कोई वार होता है, तो वहाँ पे हम नए जो स्टेट्स है उसको एडमिट कर सकते हैं। कोई परचेस कर लिया किसी जगह पे, लैंड परचेस किया, समझ लो इंडिया में किसी, अ, श्रीलंका, नेपाल, भूटान, पाकिस्तान, बांग्लादेश किसी एरिया कहीं पे परचेस कर लेते हैं तो वहाँ पे एडमिशन आता है। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट कब आएगा? जब ऑलरेडी स्टेट है उसमें से या फिर ऑलरेडी जो यूनियन है उसमें से कहीं आप न्यू स्टेट बना रहे हो तो उसमें two A is omitted, it is about Sikkim, वो भी हम बाद में डिटेल डिस्कस करेंगे। Formation of new state and alteration of areas. New अगर कोई नया स्टेट बनाना है, अल्टरेशन ऑफ एरिया मतलब एरियाज बदलना है, जैसे महाराष्ट्र और कर्नाटक की बाउंड्री अलग है, मतलब सॉरी मतलब कनेक्टेड है, Belgaum is the disputed area, Belgaum को कहाँ पे अल्टर करना है, इट इज यहाँ पे मेंशन होगा। बाउंड्रीज और नेम ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट, जो स्टेट से उसके नाम और उसके बाउंड्रीज जो है वो डिसाइड करेगा ये article 3। And article 4 is about laws made under article 2 and 3 to provide the amendment of the first and fourth schedule and supplement incidental और कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर। तो Article 4 है ना, तो आप इसको समझ लीजिए ये रेफरल आर्टिकल हो सकता है, मतलब इसको सिर्फ इतना समझ लो कि it is a referral article for article 2 and 3। Article 2 और 3 में जो अमेंडमेंट या फिर उसके तहत जो अमेंडमेंट आप कर रहे हो ना, वो आता है कहाँ पे, शेड्यूल फोर्थ एंड शेड्यूल फर्स्ट में। शेड्यूल फर्स्ट में क्या है आपको वो देखना पड़ेगा, शेड्यूल फोर्थ में क्या है वो आपको देखना पड़ेगा। तो शेड्यूल फर्स्ट में क्या है कि सारे स्टेट्स है उसके नाम दिए हुए हैं और उसका फिर, अ, जो है, उम, समझ लो महाराष्ट्र के बारे में है या फिर, उम, किसी, अ, पर्टिकुलर राजस्थान के बारे में, तो उसका अपना एक एक्ट होगा, तो उस एक्ट के तहत उसकी बाउंड्रीज कितनी है वो दिया है पूरा शेड्यूल 1 में। और शेड्यूल फोर्थ में क्या है कि ये अबाउट दी, अ, कंस्टिट्यूएंसी या फिर ये, अ, उसके कितने कंस्टिट्यूएंसी हो गए जो इलेक्शन है। अभी देखो रिसेंटली, अ, आर्टिकल 370 के तहत जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख को यूनियन टेरिटरी घोषित किया हुआ है, बट ये हो गया कि फर्स्ट शेड्यूल में उसको अभी ऐड करना है। आर्टिकल 2 और 3 के तहत हमने तो अमेंडमेंट कर दी कि यह हो गया हमारा एक यूनियन टेरिटरी, बट आर्टिकल फिर उसको हमें डालना पड़ेगा फर्स्ट शेड्यूल में उस स्टेट्स को। तो उस स्टेट को जब हम फर्स्ट शेड्यूल में डालेंगे तो फोर्थ शेड्यूल में लिखना पड़ेगा कि इसके कितने कंस्टिट्यूएंसी हो गए, मतलब इसके कितने एम पीज एम एल ए हो गए इस स्टेट्स के। तो that is what. Then about थोड़ा सा उसके बारे में डिस्कस करते हैं। Article 1 क्या है, name and territory of the union. तो नाम है और टेरिटरी ऑफ द यूनियन मतलब भारत है जो उसके बारे में दिया गया है, यहाँ पे उसका नाम या फिर उसकी टेरिटरी क्या होगी। समझ लो ऐसे बाउंड्री है किसी देश की, सो ये बाउंड्री कैसी है तो इसके बारे में ये डिस्कस करेंगे। तो India that is Bharat shall be the union of state. तो उसका नाम ही, मतलब जो हमारी कंट्री है उसका नाम यहाँ पे दिया गया है, उसका नाम क्या है दिया है, इंडिया, दैट इज भारत। तो हम जो इंडिया है उसको हम भारत कह के या फिर उसको भारत एज अ नाम हम पुकारेंगे। तो ये क्या है, यूनियन ऑफ स्टेट। हमने देखा होगा ना अभी तक तो 29 यूनियन हो गए, मतलब स्टेट्स हो गए, एंड, uh, समवेयर कुछ 7 यूनियन टेरिटरीज, राइट। तो then article 2 is about the states and sorry it's article 1, ये क्लॉज 1 है, ये क्लॉज 2 है, ये क्लॉज 3 है। तो क्लॉज 3 में देखो 3 सब क्लॉसेस है, तो sub clause A, sub clause B, sub clause C. तो आप इसको ध्यान में रखिए जब भी आप कभी देखते हो तो keep it in a mind. 1 में क्लॉज 2 में लिखा है कि the state and the territory thereof shall be as specified in the first schedule. जैसे मैंने आपको कहा था कि फर्स्ट शेड्यूल में सारे स्टेट्स के नाम हो गए, कोई नया स्टेट ऐड हो गया तो उसको पहले फर्स्ट शेड्यूल में हमें डालना पड़ेगा। तो ये दिखाता है Article 1 कि Article 1 में जो क्लॉज 2 है वो क्या बोलता है कि states and territory thereof shall be specified in the first schedule. तो वो फर्स्ट शेड्यूल में होने चाहिए, तभी तो Article 2 के तहत हम उस पर कुछ एक्ट कर सकते हैं या फिर उसको कुछ, अ, अमेंड कर सकते हैं। Then third one is the territory of India shall comprise of तो इंडिया की जो टेरिटरी उसमें क्या क्या आता है, वो दिया है आर्टिकल थ्री Article 1 के clause three sub clause A B और सी सब क्लॉज ए में क्या लिखा है? टेरिटरी ऑफ़ द स्टेट्स जितने सारे स्टेट्स है ना, जैसे हमने डिस्कस किया था ट्वेंटी नाइन स्टेट्स वो आते हैं। द यूनियन टेरिटरीज तो बोला है सात यूनियन टेरिटरीज वो आते हैं। Specified in the first schedule तो ये सारे, ये फ़र्स्ट शेड्यूल में दिखने चाहिए आपको। जो यूनियन टेरिटरीज या फिर जो स्टेट्स आप नाम ले रहे हो तो ये फ़र्स्ट शेड्यूल में, जैसे अभी पाकिस्तान का आप समझ लो कोई एरिया है हम्म, लाहौर, ठीक है तो कुछ पार्ट है जो हमें हमारी फ़र्स्ट शेड्यूल में नहीं है तो हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे। या फिर पीओ के अगर फ़र्स्ट शेड्यूल में नहीं दिया है वो तो this is not a part of our state मतलब our union. अगर दिया है तो it is part of our union. Nepal को भी अगर हमने फ़र्स्ट शेड्यूल में डाल दिया और बोल दिया बाद में कि यस ये हमारा है तो according to according to the constitution अब वो हमारा है बट हो सकता है उसके लीगल अथोराइज या फिर उसके जो अथॉरिटीज़ है वो अलग हो दैट इज़ फाइन जस्ट मैं यहाँ पे सिर्फ़ आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि ये सब क्लॉज क्या है, बस उसी के लिए। तो such other territories as may be acquired हाँ तो यहाँ पे मैं एक्वायर्ड के बारे में बताता हूँ कि अगर Article 1 के तहत जो उसका नाम है या टेरिटरी तो उसमें क्लॉज थ्री में क्या है कि टेरिटरीज ऑफ़ इंडिया क्या क्या मतलब उसमें आता है, इंडिया में क्या क्या आता है तो सब क्लॉज थ्री में बताया गया है कि अदर टेरिटरीज में भी एक्वायर्ड तो समझ लो जो अदर टेरिटरीज है जो हमने एक्वायर्ड करी है एक्वायर्ड मतलब क्या होता है ना कि उसको एक तो हमने जीत सकता है एक्वायर्ड का मीनिंग है कि जीत लिया, खरीद लिया, वो उसका मीनिंग होता है। कोई होता है ना मर्जर एक्विजिशन सोच देखा होगा आपने किसी कंपनी का तो उसी तरह से। Article 2 तो what is article two article two में देखो टू ए के बारे में हमने देखा था कि टू ए को हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे। Article two is about admission और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ़ न्यू स्टेट कोई नए स्टेट्स को अपने अंदर एडमिट करना है, जैसे समझ लो बांग्लादेश कल जाके इंडिया का पार्ट होना चाहता है तो एडमिशन आता है फिर वो हमारे यहाँ पे। एस्टेब्लिशमेंट ऑफ़ न्यू स्टेट जैसे कि हमने एक बड़ा बिहार था, उसको हमने बिहार और झारखंड दो पार्ट में मतलब मतलब डिस्ट्रीब्यूट किया तो ये न्यू स्टेट हो गया। या फिर समझ लो कल जाके हमने कुछ पार्ट गुजरात का, कुछ महाराष्ट्र का, और उनमें उनमें फिर एक नया बना दिया, ठीक है, एक नया स्टेट बना दिया दोनों का थोड़ा थोड़ा पार्ट लेके, तो ये होगा एस्टेब्लिशमेंट ऑफ़ न्यू स्टेट। या फिर किसी एक स्टेट में से एनीथिंग जो नया स्टेट आया, तो पार्लियामेंट में by law admit into union और एस्टेब्लिश, तो पार्लियामेंट क्या कर सकती है, उसको एज एन यूनियन टेरिटरी बना के उस नए एरिया को आप यूनियन के अंडर रख सकते हो या न्यू स्टेट बना सकते हो, such terms condition as it thinks fit. तो जैसे वो फिट होनी चाहिए लॉ के, अब तो आर्टिकल के तहत, ठीक है। तो टू ए के अंडर जो सिक्किम था उसको इंक्लूडेड किया था। Two A is omitted by the constitution, कहाँ कब से ओमिट किया गया है उसको, द थर्टी सिक्स अमेंडमेंट के तहत उसको ओमिट किया गया था, ठीक है। आर्टिकल थ्री क्या कहता है, the formation of new state and alteration of area, boundary और नेम ऑफ एग्जिस्टिंग स्टेट। तो आप समझ लिए टोटल जो PART 1 है ये पूरा एरिया और टेरिटरी के बारे में ही बताता है। हर आर्टिकल को आपको प्रॉपरली देखना पड़ेगा सिर्फ। तो ये आर्टिकल थ्री क्या बताता है कि फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्टेट, कोई नया स्टेट बनाना है या अल्ट्रेशन ऑफ एरियाज, या फिर किसी एरिया को कम ज़्यादा करना है, या फिर बाउंड्रीज, एरिया और बाउंड्रीज, ठीक है, कोई स्टेट के दो बाउंड्रीज अलग मतलब नज़दीक लगे हुए हैं, फिर वो डिस्कस करेंगे, स्टेट्स के स्टेट आपस में झगड़े कर रहे हैं, तो आर्टिकल थ्री के तहत उनके बाउंड्रीज फिक्स करे जा सकते हैं। Name of the existing state, state तो उसका नाम जो है आर्टिकल तीन के तहत आएगा। तो पार्लियामेंट में बाय लॉ, पार्लियामेंट मतलब क्या होता है ना, दो सदन है उसमें, लोकसभा और राज्यसभा। तो पार्लियामेंट में by law A B C D E दिया है यहाँ पे, तो वो पांच कंडीशन हमें देखनी पड़ेगी। Form a new state by separation, तो ये नया स्टेट बना सकते हैं, कहाँ से, separation of territory from any state. तो ये एक स्टेट था, इसका इतना पार्ट अलग कर दिया, ये एक बन गया, एक दो बन गया, चलो दो स्टेट। और बाय यूनाइटिंग टू और मोर स्टेट, तो दो या ज़्यादा स्टेट, जैसे ये एक स्टेट था, ये एक स्टेट था, तो इसको एक, इसको दो नाम थे पहले, फिर इसको बना के बना दिया, फिर ए नाम दे दिया बाद में इसको, तो इट इज कि बाय यूनाइटिंग टू और मोर और पार्ट ऑफ स्टेट्स, तो by uniting two और मोर पार्ट्स ऑफ स्टेट, और बाय यूनाइटिंग एनी टेरिटरी और पार्ट ऑफ एनी स्टेट, तो सेम ही है, आप यूनियन टेरिटरी को ऐड कर सकते हो या स्टेट्स के बारे में, but the concept is same. दो को एक करो, एक को दो करो, एग्जिस्टिंग में से डिवाइड करो, दो एरिया में से कुछ निकाल के एक तीसरा एरिया बनाओ। तो आर्टिकल थ्री में बी में क्या लिखा है, clause increase the area of any state. जैसे महाराष्ट्र और गुजरात अलग अलग, मतलब नज़दीक नज़दीक है, कल जाके महाराष्ट्र की इतनी बाउंड्री बना दी, ठीक है, ये वाला पार्ट आ गया है महाराष्ट्र में, तो it is under आर्टिकल थ्री हो सकता है। Area of any state can be increase, diminish कम भी हो सकता है, तो गुजरात का कम कर दिया या फिर महाराष्ट्र का कम कर दिया, गुजरात का बढ़ा दिया, it is under article three. Alter the boundary of any state, किसी भी स्टेट्स की बाउंड्री चेंज हो सकती है, जैसे राजस्थान और एमपी, तो ये हो गई यहीं पे बाउंड्री है, कल जाके यूनियन बोलता है कि नहीं ये हो गई अलग से बाउंड्री, तो इट इज़ पॉसिबल कि अल्टर हो सकती है boundary. Alter the name of any state, किसी भी स्टेट का नाम बदल सकते हैं हम आर्टिकल थ्री के तहत। Now what is article four?
Law made under article 2 3, अभी 2 और 3 में जो लॉ बने गए हैं या फिर उसको क्या करना पड़ेगा, जैसे हमने डिस्कस किया था कि उसको फर्स्ट और फर्स्ट जो शेड्यूल है उसमें डालना पड़ेगा। जो हमने नया स्टेट बनाया है या नया यूनियन टेरिटरी बनाया है तो उसको फर्स्ट शेड्यूल में हमें पहले तो डालना पड़ेगा एंड देन फोर्थ शेड्यूल में लिखना पड़ेगा कि इसके कितने सीट्स हैं। तो दैट इज व्हाट ये Article 4 वही बताता है। हमें इसको ज़्यादा सोचने की, ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ। Law made under Article 2 and 3 to provide for the amendment of first and fourth schedule and supplemental, incidental and consequential matter. तो, तो Article 2 और 3 के अंडर जो लॉ होते, होते हैं या बनते हैं तो उसकी अमेंडमेंट कहाँ पे जाएगी, फर्स्ट एंड फोर्थ शेड्यूल में वो करनी पड़ेगी। क्यों? कि वो सप्लीमेंटल इंसिडेंटल कॉन्सिक्वेंशियल मैटर के लिए वो अमेंडमेंट वहाँ पे करनी पड़ेगी। मतलब जैसे पहले समझ लो हमारे 20 स्टेट्स थे तो फर्स्ट जो शेड्यूल है उसमें तो 20 ही लिखे हुए हैं, बाद में एक अमेंडमेंट लेके आए हम जिसमें 20 से 40 स्टेट कर दिए। तो Article 2 और 3 के तहत हमने तो बदल तो दिए, स्टेट 20 के 40 तो कर दिए, बट हमें फिर वो फर्स्ट शेड्यूल में लिखना पड़ेगा वो 40 के नाम पूरे, right. This is an example, just मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ आपको। तो this is all about Article 1, 2, 3 and 4। Uh, thank you for watching Success Edutech. अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो kindly like, share and don't forget to press bell icon. आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। Thank you for watching.